अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही जूसी टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, Chicken Roti Roll. ये बहुत ही ज़बरदस्त डिलीशियस रेसिपी है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Chicken Roti Roll बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा किलो चिकन ले लिया है। चिकन को अच्छी तरीके से धो लेना है। धोने के बाद अब हम चिकन को बॉईल करेंगे। तो सबसे पहले हम एक बर्तन में डाल देंगे चिकन, दो चम्मच भरकर डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट छोटे चम्मच से, और आधा चम्मच हम डालेंगे काले मिर्च पाउडर। अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और हम डाल देंगे इसमें पानी। तो पानी बस इतना ही डालना है जहाँ तक चिकन है, या फिर उससे थोड़ा सा कम पानी डाल दीजिए। पानी डालने के बाद सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और चिकन को बॉईल होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए चिकन अच्छी तरीके से कुक हो चुका है, आप देख सकते हैं चिकन अच्छे से पक चुका है। 10 से 12 मिनट में ही चिकन अच्छी तरीके से पक जाता है। अब इसे हम श्रेड कर लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे चिकन को कर लिया है श्रेड। तो बस अब हमारा जो चिकन है वो रेडी हो चुका है। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो चार हम इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। लहसुन डालने के बाद लहसुन को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। तो ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है, प्याज को मैंने रफली कट किया है। प्याज डालने के बाद साथ में ही हम डाल देंगे आठ से नौ हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बारीक बारीक कट करके डाला है। तीखा आप अपने हिसाब से डालिए, मैं थोड़ा सा स्पाइसी बना रही हूँ इसलिए मैंने यहाँ पे हरी मिर्च अच्छी खासी डाली है, लेकिन आप अपने हिसाब से डालिए। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वेजिटेबल्स। तो यहाँ पे मैंने एक पत्ता गोभी कट कर ली है, बहुत ही छोटे साइज़ की पत्ता गोभी थी, एक गाजर है और एक शिमला मिर्च है जिसको मैंने इस तरीके से जूलियन कट कर लिया है। तो वेजिटेबल्स और चिकन की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिए, आपको जितना बनाना है स्टफिंग उस हिसाब से लीजिए। तो अब हम इसमें वेजिटेबल्स को डाल देंगे। वेजिटेबल्स को ऐड करने के बाद वेजिटेबल्स को अच्छी तरीके से हम करेंगे फ्राई। दो मिनट तक हम हाई फ्लेम पर इसे करेंगे सौते, ज़्यादा इसे नहीं पकाना है वरना वेजिटेबल्स जो है हमारी यहाँ पे बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। तो हमें सॉफ्ट नहीं करना है, इस तरीके से क्रंची रखना है। अब हम इसमें डालेंगे चिकन। ये जो चिकन हमने श्रेड करके रखा था वो इसमें डाल देंगे। चिकन डालने के बाद चिकन को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट चिकन को फ्राई कर लेंगे। चिकन को फ्राई करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर। इसके बाद हम कुछ सॉसेस ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं एक बड़े चम्मच इसमें डाल रही हूँ विनेगर, दो बड़े चम्मच हम इसमें डाल देंगे सोया सॉस, एक चम्मच हम इसमें बड़े चम्मच से डालेंगे ग्रीन चिली। अगर ग्रीन चिली नहीं है आप रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं या फिर आप दोनों ही स्किप कर सकते हैं। इसके बाद तीन बड़े चम्मच हम डालेंगे भरकर शेज़वान चटनी। इससे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है, आप इसे ज़रूर डालिए। शेज़वान चटनी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच टमाटो केचप। तो ये सारे सॉसेस की कॉम्बिनेशन की वजह से बहुत ही ज़बरदस्त स्टफिंग तैयार होती है। तो आप जब भी बनाएंगे तो ये सॉसेस ज़रूर डालें।
इसके बाद हम हरी धनिया ऊपर से डाल देंगे। आप हरी धनिया की जगह स्प्रिंग अनियन भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे नमक। नमक डालकर सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए हमारी जो ज़बरदस्त स्टफिंग है वो बनकर रेडी हो गई है। आप जब भी Chicken Roti Roll बनाना तो आप इस तरीके से स्टफिंग ज़रूर बनाना, बहुत टेस्टी लगता है। तो स्टफिंग रेडी हो गई है। अब हम एक बर्तन में ले लेंगे तीन कप मैदा। आप चाहिए तो गेहूँ के आटे का भी बना सकते हैं। तो आटे की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से लीजिए, आपको जितने पराठे या रोटी बनाने हैं उस हिसाब से लीजिए। इसके बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम आटे को अच्छे से गूंद लेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने आटे को गूंद लिया है और बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब इसका हम थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे। जितनी बड़ी रोटियां बनाते हैं उतना पोर्शन ले लेना है। इसके बाद इसे गोल गोल करते हुए इसकी हम लोई तैयार करेंगे। तो ये देखिए हमने लोई रेडी कर ली है। अब इसके दोनों तरफ हम लगा लेंगे आटा, यानी मैदा। मैदा दोनों तरफ अच्छे से लगा लेना है। इसके बाद हम इसे बेल लेंगे। तो जितनी बड़ी रोटियां बनाते हैं उतना बड़ा बेल लेना है। तो इसकी साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको छोटी बड़ी जैसी रोटी बनाना है आप बना सकते हैं। आप चाहिए तो रोटी की जगह पराठे भी बना सकते हैं। जिस वीडियो में मैंने पराठे बनाए थे वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहिए तो जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए हमारी जो रोटी है वो हो चुकी है रेडी। अब हम इसे सेक लेंगे। तो तवे पर हम डाल देंगे रोटी। सबसे पहले हमें तवे को गर्म कर लेना है। जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा तो फ्लेम को मीडियम कर देंगे और रोटी को डाल देंगे। जैसे ही ऊपर हल्के हल्के से बबल्स आपको दिखना चालू हो जाए तो इसे पलट लेंगे और ऊपर की साइड और कॉर्नर्स पर ऑयल लगा लेंगे। इसके बाद पलट कर दोबारा से हम दूसरी साइड भी ऑयल लगा लेंगे और दोनों तरफ से हम अच्छी तरीके से इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो रोटी है वो अच्छी तरीके से हमने सेक लिया, आप देख सकते हैं रोटी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम इसी तरीके से सारी रोटी बनाकर रेडी कर लेंगे। तो सारी चीज़ें हो चुकी है रेडी। अब बस हम असेंबल कर लेते हैं। तो एक रोटी ले लेंगे, इसके ऊपर हम डालेंगे मेयोनीज़। मेयोनीज़ अच्छी भर कर लगाना है। तो यहाँ पे मैं दो छोटे चम्मच मेयोनीज़ लगा रही हूँ। मेयोनीज़ आप अपने हिसाब से लगाइए। इसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे स्टफिंग। स्टफिंग को अच्छी भर कर डाल देंगे। आप चाहिए तो इसके ऊपर अनियन कट करके भी डाल सकते हैं। इसके ऊपर हम डाल देंगे टमाटो केचप। टमाटो केचप तभी डालिए जब आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं, और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च भी कम डालिए, वरना फिर आप इसे स्पाइसी ही रहने दीजिए। तो ये देखिए ये हमारा Chicken Roti Roll रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।